आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही क्रिस्प methi cutlets की रेसिपी। ये देखिए कितने कुरकुरे हैं ये बाहर से और इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, झटपट से बन जाते हैं और खाने में बहुत ही TASTY होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस आसान सी रेसिपी को बनाना। इसके लिए मैंने एक बंच मेथी के पत्ते तोड़कर उन्हें धोकर बारीक काट लिया है। अब हम एक छोटा मिक्सर जार लेंगे और इसमें एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। आप चाहें तो इन्हें कूट के भी ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच सौंफ और एक छोटा चम्मच साबुत जीरा लेंगे और इन्हें ना लिड से कवर करके एक बार पल्स मोड पर दरदरा सा ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए बहुत फाइन पाउडर नहीं बनाया मैंने, दरदरा सा ग्राइंड कर लिया। मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से कोर्सली ग्राइंड किया है मैंने इन्हें। अब इसी के बीच में हम डाल देंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और ये आधा इंच अदरक का टुकड़ा था जिसे पीसेस में कट करके इसमें डाल देंगे। दो हरी मिर्चें भी डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इन्हें भी हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो आप इसे चॉपर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। मैं इसे मिक्सर में ग्राइंड कर रही हूँ, बट मैंने इसे बहुत ही फाइन ग्राइंड नहीं किया है। अब हम एक बोल में डालेंगे आधा कप पोहा। इसमें हम एक कप पानी डालेंगे और इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अच्छे से वॉश करके हम क्या करेंगे, इसे एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। एक मिनट बाद क्या करेंगे, इसका पानी हम निकाल देंगे। इस तरह क्या होगा, ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसका पूरा पानी अच्छे से निकाल दिया है। अब ये जो मेथी के पत्ते हमने काट के रखे हैं ना, इसमें ये जो पोहा है ना, इसे थोड़ा सा मैश करके इसमें ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा, जो कटलेट्स बनेंगे वो बहुत ही क्रिस्प बनेंगे। तो अगर आपके पास पोहा है तो आप ज़रूर ऐड करें। अब इसमें हम डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने ग्राइंड करके रखा था। इसका हमने बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाया था, दरदरा सा ही ग्राइंड किया था। ये डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इससे कटलेट्स में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तिल। ये ब्राउन वाले मैं ले रही हूँ, आप वाइट वाले भी ले सकते हैं। इनसे ना कटलेट्स में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर ऐड करें। अब इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर। मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, इसकी जगह चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच काला नमक, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है कटलेट्स में। और आधा छोटा चम्मच ही हम रेगुलर सॉल्ट ऐड कर देंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से मैश करते हुए मिक्स करना है।
ये देखिए, इस तरह से मैश करेंगे। अब इन्हें बाइंड करने के लिए मैंने एक कप बेसन लिया है, ये थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और इसमें मिक्स करते जाएँगे। अच्छा, इस डो में ना हमने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है। ये जो मेथी लीव्स है ना, ये अपने आप थोड़ा थोड़ा पानी रिलीज़ करेंगी और इस तरह से ये बेसन इजीली इसमें बाइंड हो जाएगा। ये देखिए, अब इसमें मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा जो बेसन बचा है इसे भी ऐड कर लेते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो इसमें मैंने पूरा एक कप बेसन ऐड किया है। अगर आपका डो थोड़ा सा पतला लग रहा है तो आप थोड़ा सा बेसन और ऐड कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच मैं इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ, रिफाइंड ऑयल। थोड़ा सा स्टिकी सा होता है ना। अब हम क्या करेंगे, छोटा छोटा पहले हाथों को ग्रीस कर लेंगे। अब छोटा छोटा लेमन साइज बॉल लेंगे और हाथों में रोल करके इस तरह से फ्लैट कर लेंगे। इस तरह से राउंड शेप देंगे और बहुत मोटी नहीं बनानी है, नहीं तो अंदर से कच्ची रह जाएगी। ये देखिए, थोड़ी सी इस तरह से फ्लैट कर लेंगे और इस तरह से सारे कटलेट्स बनाकर हम रख लेंगे एक प्लेट में। मैं आपको एक और दिखाती हूँ। छोटा सा पोर्शन लेंगे लेमन साइज़। ये देखिए, इस तरह से इसे पहले राउंड कर लेंगे। हाथों को पहले थोड़ा सा ग्रीस कर लें, थोड़ा सा स्टिकी होता है ना, और फिर बस इस तरह से प्रेस कर दें। ये देखिए कितनी जल्दी ये बनकर इस तरह से तैयार हो जाते हैं। और एक साइड पैन में मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रखा है, तो मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे कटलेट्स बनाकर तैयार कर लेते हैं। छोटा छोटा बॉल लेकर उन्हें प्रेस करते जाएंगे। तो ये मैंने सारे कटलेट्स बनाकर तैयार कर लिए। अब पैन चेक कर लेते हैं। ये देखिए ऑयल भी गर्म हो चुका है। तो मीडियम गर्म ऑयल में हमने इन्हें शैलो फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा गर्म तेल में फ्राई करेंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। और बहुत लो फ्लेम पर अगर हम इन्हें फ्राई करेंगे तो क्या होगा कि ये बहुत ज़्यादा ऑयल सोक कर लेंगे। तो इन्हें मीडियम गर्म तेल में मीडियम फ्लेम पर ही हमने दोनों साइड से क्रिस्प होने तक फ्राई करना है। ये देखिए अभी ये बहुत ही सॉफ्ट हैं, तो पाँच से छः मिनट तक हम इन्हें बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे। एक बार हम फ्लिप करके इन्हें चेक कर लेंगे कि इनका कलर दूसरी साइड से हल्का सा ब्राउन आया है कि नहीं। ये देखिए, तो हम इन्हें फ्लिप कर देंगे। ये देखिए अच्छे से इनका बढ़िया सा कलर आ गया और अपने आप पता लग जाएगा कि ये क्रिस्प हो गए हैं कि सॉफ्ट हैं। तो मैं इन्हें सारे फ्लिप कर देती हूँ इस तरह से। और दूसरी साइड से भी हम इन्हें चार से पाँच मिनट तक अच्छे से क्रिस्प होने तक सेक कर इस तरह से प्रेस करते हुए टिश्यू पर निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया क्रिस्प हो गए हैं। तो ये सारे हम इस तरह से टिश्यू पर निकाल लेते हैं। थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए, एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर इस तरह से ये हमने सारे निकाल लिए। बहुत ही क्रिस्प बने हैं। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम गरम तेल में ही हमने इन्हें दोनों साइड से हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक, क्रिस्प होने तक इस तरह से शैलो फ्राई करना है। ये देखिए, अच्छे से दोनों साइड से फ्राई करके मैंने इन्हें निकाल लिया है। बहुत ही बढ़िया बने हैं। इन्हें मैं टमाटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्प बने हैं। मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ। ये देखिए, कितने क्रिस्प बने हैं और बहुत ही TASTY बने हैं। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर से बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं क्योंकि हमने इन्हें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाया है। आप किसी भी चटनी के साथ इन्हें सर्व कर सकते हैं। हेल्दी होने के साथ ये बहुत ही TASTY भी होते हैं, बहुत ही कुरकुरे होते हैं। I hope आपको ये methi cutlets की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, कमेंट्स में लिखकर बताएं। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।